यह center point है जो दिखाय जा रहा है चारविनार के एकनम center point है और अगर आप यह देखे से देखते चले जाओ तो इसके ऊपर तक आते आते तक यह देखते चले जाओगे तो यह उसका गुंबत का टॉप पॉइंट है जिसमें यह बना हुआ है यह बना हुआ है और इसी पॉइंट पे चारो तरफ रिफ्लेक्शन में पूरा गोल शेप में बना हुआ है यह बना हुआ है और चार तरफ दर्वासे बने हुए एक यह दिया है दूसरा यह दिया हुआ है और आपक तो उसमें कई कोई तरह के फिगर बने हुए जो रिफ्लेक्ट करते हैं कि कोई ना कोई कलाकरती बनाने की कोशिश की गई है अगर आप सेंटर पॉइंट देखोगे तो उसमें बहुत ब्यूटिफिल उसमें करशाई करी हुए है जो मैं इसको क्लोजब दिखा रहा हूं और अगर आप उसकी बाउंटरी देखोगे तो उसमें जो चार तरफ बाउंटरी बनाई हुई है वो भी एक शेप बना हुगा है अगर आपको क्लियर कट देख रही है चार तरफ गोल बने हुए नीचे फूल बने हुए और उसमें सर्प का शेप में वो दिखा रहा है बना दिया है जैसे कि आप देखते होगे गयान वापी में जो उन्होंने करके रखा हुआ है तो यह कोई भी शेप आ सकता है जो उन्हें दिखाया हुआ है I thought I'll show you this part so that you understand कि यह कैमोफ्लाज भी हो सकता है जो जो सेंटर शेप जो बाद में बनाके रिखा हो को कि इसका यह स सकता है चारत वे सेंटी ढूनने के लिए और यह पूरा पूरा को कि भागे लक्ष्मी मंदिर यहां पर उसने कोई दर्गावर्गा भी बना डाली यह उसने दिखाया हुआ है यह बहुत हिंदूस आ रहे हैं और इसी को बिखाने के लिए बोलते हैं कि हमने प्लेक से रिज इसको और भी आर्किटेक्चर ली इसकी स्टडी करना जरूरी है ताकि यह फाइंड आउट हो सके मेरा परस्नल थौट यह है कि यह शिव मंदिर है और इस शिव मंदिर को करणवर्ट किया है क्योंकि अगर आप देखो यहां से आप देख रहो तो यह बांटरी एक बनी हु इस पे रिसर्च करना जरूरी है ताकि फाइंड ओट कर सकें इसलामिक तरीके में कैमोफलाज करके कबजा करके उसको अपने नाम करने का रिवाज पुराना है जिसको की पुराना करके अपने नाम से कर देते हैं और आप रिसर्च करते हो कोट चले जाओ कुछ नहीं आपक और सबसे अधा बदमाशी यह इसके देखों अगर आप देखोगे तो अदर का भी बना दी ताकि आदमी को उसके अंदर वहीं बाल भागे लक्ष्टी मंदर की बाहर ताकि आप कुछ करी नहीं सको अब बना दी अब आप अब कोड जाईए वहां जाईए फैसला करते रहें क कुछ नहीं हो सकता तो शिवलिंग मंदिर के पास हो तकता यह शिव बंदिर हो यहां शिवलिंग लगा हुआ हो अब आप उपर कुल बना हुआ हो उससे पानी दा रिफ्लेक्शन मीचे हो कोगे आज भी सपाई वैसे ही होती है कुंट के अंदर हो सकता असकी प्राहिन करमा करनी की दरूत पड़ती है बहुत बहुत धन्यवाद मैं इस समय आप से चार बेनार के बाग कर रहा हूं है डराबाद से जिसको भागे नगर भी कहा जा सकता है और आज नहीं तो कल यह जुरू कहलाएगा धन्यवाद